नमस्कार, capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हिंडनबर्ग की नई रिपोर्ट सामने आने के बाद Congress पार्टी SEBI की प्रमुख माधवी बुच के इस्तीफे और अडानी समूह से जुड़े मामले की जेपीसी से जांच की मांग कर रही है। अब इसी मांग को लेकर Congress पार्टी 22 अगस्त को देशव्यापी प्रदर्शन करेगी। इतना ही नहीं, Congress पार्टी ने ऐलान किया है कि 22 अगस्त को देश भर के ईडी ऑफिस का घेराव भी किया जाएगा। तो सवाल यह है कि अचानक से Congress पार्टी इतनी आक्रामक क्यों हो गई है? क्या है Congress पार्टी की रणनीति, बताएंगे आपको। साथ ही रशिया टुडे के social media account से एक वीडियो शेयर किया गया जिसमें Rahul Gandhi नजर आ रहे हैं, पर इस वीडियो पर Congress पार्टी ने आपत्ति जता दी है। Congress ने सवाल किया है कि एडिटेड वीडियो शेयर कर रसिया आखिर क्यों domestic politics में शामिल होना चाहती है। तो इस वीडियो से मचे कंट्रोवर्सी का भी जिक्र करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
22 अगस्त को जो Congress पार्टी ने देशव्यापी विरोध प्रदर्शन का ऐलान किया है, अचानक से इतनी आक्रामक क्यों हो गई है Congress पार्टी?
देखिए, Congress अगर 22 अगस्त को आंदोलन करने की बात कर रही है, जिसमें आड़ क्या ले रही है कि हिंडनबर्ग रिपोर्ट जो आया, दूसरी बार जो SEBI प्रमुख के खिलाफ आरोप लगे हैं, उससे Congress बेचैन हो गई है। क्यों बेचैन हो गई है? क्योंकि लगता है कि SEBI प्रमुख भी अडानी ग्रुप के साथ मिली हुई है। अगर माधवी बुच उससे मिली हुई है तो फिर उन्होंने अपनी पूरी प्रॉपर्टी शेयर मार्केट में जो लगाई हुई है, स्टॉक मार्केट में जो उनके पैसे लगे हुए हैं, उसकी सारी जानकारी SEBI को क्यों दी थी? और SEBI ज्वाइन करने से दो साल पहले उन कंपनियों में इन्होंने शेयर लगाया था। ये सारी जानकारी सबके सामने है और इस बात को छिपाया नहीं जा रहा। लेकिन दूसरी बात, Rahul Gandhi को शेयर मार्केट से इतनी नफरत है या अडानी से नफरत है या फिर अमेरिका के हिंडनबर्ग से ज्यादा प्यार है, इन सारे मामलों को एक साथ देखने की जरूरत है। अगर Rahul Gandhi को शेयर मार्केट में चढ़ाव उतार से परेशानी हो रही है तो कम से कम अपने शेयर वैल्यू को देख लें। जिस तरीके से Rahul Gandhi ने शेयर मार्केट में अपने पैसे लगाए, और पैसे किसमें लगाए? बजाज फिनांस में, पैसे हिंदुस्तान यूनिलीवर में, पैसे जिन जगहों पर लगाए उसमें से ज्यादातर के शेयर उछाल मार रहे हैं। ये तकरीबन पांच महीनों में Rahul Gandhi ने 40 लाख से ज्यादा पैसे उसी शेयर मार्केट से कमाए हैं। तो क्या सिर्फ अडानी के कारण शेयर मार्केट डाउन हो रहा है? अडानी के कारण शेयर मार्केट में उछाल नहीं आ रहा है? तो ये तो Rahul Gandhi के लिए अपने निजी स्वार्थ है, जिससे ये पता चलता है कि ये हिंडनबर्ग रिपोर्ट केवल और केवल भारत में आर्थिक अराजकता पैदा करने का एक हथियार है, क्योंकि उसी हिंडनबर्ग में डायरेक्टर कभी रहा करता था जॉर्ज सोरोस, उसी हिंडनबर्ग में कई ऐसे भारत विरोधी ताकतें हैं जो कि उनको एक रिपोर्ट देने के लिए पैसे देती है। ये सारे प्रूव्ड है और इसीलिए राहुल गांधी केवल और केवल हिंडनबर्ग रिपोर्ट की आड़ ले रहे हैं अभी के समय में, क्योंकि ये रिपोर्ट तो पहले भी आई थी, आंदोलन तो पहले भी नहीं हुआ था, जेपीसी की मांग तो पहले भी की गई थी। अडानी के मामले में पहले भी Congress ने कहा था कि जेपीसी की मांग की जाती है, ये नियुक्ति होनी चाहिए और जेपीसी ही इसकी जांच करे। ऐसे जेपीसी पर कभी भी विश्वसनीयता नहीं रही, आज तक किसी भी मामले में जेपीसी जांच से फैसले नहीं हुए हैं। लेकिन इस बीच राहुल गांधी अचानक से जागृत हो जाते हैं। 15 अगस्त से पहले वो एक प्लान बनाने की कोशिश करते हैं कि पूरे हिंदुस्तान के अंदर आंदोलन किया जाएगा। लेकिन अगर आप हिंडनबर्ग रिपोर्ट की बात कर रहे हैं, SEBI की बात कर रहे हैं और मोदी सरकार की बात कर रहे हैं, अगर इन तीनों और उसमें अडानी को भी जोड़ ले तो आपके आंदोलन का आधार क्या होना चाहिए? आप SEBI के दफ्तर के ऊपर घेराव करो, आप मोदी सरकार के यानी भारतीय जनता पार्टी के दफ्तरों के ऊपर घेराव करो, उसके आसपास आंदोलन करो, या फिर लोगों को मोबिलाइज करने की कोशिश आपको जिस तरीके से करना है वो तरीका अपना सकते हो। लेकिन इसमें ईडी की क्या भूमिका है? SEBI की जांच करने के लिए ईडी को एंट्री नहीं दी गई है, उसकी जांच ईडी नहीं कर रही है और आपको किसी भी जांच एजेंसी के ऊपर भरोसा नहीं है, इसलिए तो ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की बात कर रहे हैं। आपको अगर सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी भरोसा होता तब भी आप कहते कि सुप्रीम कोर्ट ने पिछले हिंडनबर्ग रिपोर्ट को साफ तौर पर इग्नोर कर दिया था, नकार दिया था, कहा था कि ये विदेशी रिपोर्ट से हिंदुस्तान का कोई लेना देना नहीं है, इसमें कहीं ना कहीं कोई कॉन्स्पिरेसी दिखाई पड़ रही है।
लेकिन सर मेरा एक सवाल है कि ये बवाल तो आज का नहीं है, पहली रिपोर्ट जो हिंडनबर्ग की आई थी उसमें भी काफी ज्यादा बवाल हुआ, नई रिपोर्ट में भी बवाल हो रहा है, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ कि Congress पार्टी सड़क पे उतरी, छोटे मोटे तो विरोध प्रदर्शन हुए, लेकिन इस बार Congress पार्टी ने यह ऐलान किया है कि सारे जितने भी ईडी दफ्तर हैं उनके सारे ऑफिसों का घेराव करेंगे। ईडी के दफ्तरों तक जाने का क्या मकसद है?
मकसद तो यही है कि ये हिंडनबर्ग की रिपोर्ट का आड़ लिया जा रहा है, उसके सहारे ये ईडी के ऊपर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि कुछ दिन पहले से ये रिपोर्ट चल रही है कि ईडी ने चार्जशीट तैयार करके रखी है नेशनल हेराल्ड के मामले में, और जब नेशनल हेराल्ड का मामला सामने आ रहा है तो फिर चार्जशीट के बाद ट्रायल शुरू होगा और उससे पहले राहुल गांधी सोनिया गांधी से फिर से पूछताछ होगी।
हाँ,
अब ये बात जब सामने आई तो इन लोगों ने आनन फानन में Congress की मीटिंग बुलाई, क्योंकि इसमें तो मल्लिकार्जुन खड़गे भी फंसा हुआ है, इसमें तो डीके शिवकुमार भी फंसा हुआ है, Rahul Gandhi सोनिया गांधी फंसे हुए हैं ही, और कई Congress के नेता इसमें फंस चुके हैं। जिस तरीके से ये बताया जा रहा है कि कैसे पांच हजार करोड़ की संपत्ति को इन लोगों ने केवल पांच लाख रुपए की कंपनी बनाकर हड़प लिया। तो ऐसे में अब तो ये साफ हो गया है कि ईडी अब फिर से बैकफुट पर जाने के मूड में नहीं है, अब आगे बढ़ना है नेशनल हेराल्ड के मामले में और मनी लॉन्ड्रिंग का मामला है तो Rahul Gandhi से पूछताछ होगी, हिरासत में भी लिया जा सकता है। तो इससे पहले ये जरूरी है कि ईडी पर दबाव बनाया जाए, ईडी के दफ्तरों पर तोड़फोड़ किया जाए और ये जांच एजेंसी पर ऐसा दबाव बनाए कि अगर Rahul Gandhi से पूछताछ भी हो तो हिरासत में ना लिया जाए। पिछली बार भी पूछताछ हुई और 40 घंटे तक Rahul Gandhi से पूछताछ हुई, दो दिन में पूछताछ हुई, लेकिन उस बीच हिरासत में नहीं लिया गया। सोनिया गांधी से भी 11 घंटे की पूछताछ हुई, लेकिन इस बार चूंकि अब ट्रायल शुरू होना है, अब ट्रायल जब शुरू होना है तो उससे पहले हिरासत में लेने की संभावना बढ़ जाती है कि आप जेल के अंदर रहोगे, हिरासत में रहोगे, क्रॉस क्वेश्चनिंग होगा, कोर्ट में सजा मुकर्रर की जाएगी, तो उससे पहले गिरफ्तार किया जा सकता है।
मतलब ये पूरा का पूरा प्रेशर पॉलिटिक्स है ईडी को लेकर। खैर सर, एक रशिया टुडे ने एक वीडियो शेयर किया जिसको केरला Congress ने ट्वीट भी किया, लेकिन उस पर इतनी ज्यादा कंट्रोवर्सी हो गई, उसके बाद तो वीडियो को हटा दिया गया। लेकिन Congress पार्टी कई सारे आरोप लगा रही है, बीजेपी से फंड लेने का भी आरोप लगा चुकी है।
अगर ये बीजेपी से फंड लेने का आरोप है और Rahul Gandhi की पूरी टीम बौखलाई हुई है कि रसिया टुडे ने जो वीडियो बनाया, लाइट कैमरा एक्शन नॉनसेंस, ये Rahul Gandhi को एक तरह से पप्पू बता दिया। उस वीडियो में ऐसा क्या हो गया कि जिससे ये domestic politics में रूस के इंटरफेरेंस की बात हो रही है? अगर Rahul Gandhi विदेशी एजेंसियों पर भरोसा कर सकते हैं, अगर Rahul Gandhi विदेश की सरकारों को हिंदुस्तान के डेमोक्रेसी के लिए वहां पर जो खतरा पैदा करने की बात करके इंटरफेरेंस की बात कर रहे हैं, तो फिर रूस से अचानक से नफरत कैसे हो गया? जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रूस के दौरे पर गए थे तो पूरी Congress की टीम इस बात के लिए हंगामा कर रही थी कि ऐसे समय में पीएम मोदी रूस क्यों जा रहे हैं, यूक्रेन के साथ युद्ध चल रहा है, पीएम मोदी क्या दिखाना चाहते हैं? तुलना क्या की गई? तुलना की गई पीएम मोदी और पुतिन की, कि जिस तरह से पुतिन तानाशाह हैं, मोदी भी तानाशाह हैं, और इसलिए दोनों तानाशाहों के बीच अच्छी दोस्ती है। अगर पीएम मोदी और पुतिन की दोस्ती है तो फिर रूस को तो ये दोस्ती निभानी चाहिए। और Rahul Gandhi जब मुंबई की रैली में सीधे पुतिन के खिलाफ बात करते हैं, तानाशाह बताते हैं और पीएम मोदी से तुलना करते हैं, तो फिर Rahul Gandhi के खिलाफ रसिया टुडे क्यों ना ऐसी बात करे। इसीलिए अभी जो रसिया टुडे ने वीडियो बनाया वो ये लोग कह रहे हैं कि एडिटेड वीडियो है। सोशल मीडिया पर मोदी के खिलाफ कितने एडिटेड वीडियो चल रहे हैं। और जहां तक domestic politics में किसी दूसरे देश के इंटरफेरेंस की बात है तो इसकी शुरुआत किसने की? 2014 से अब तक देखिए जितना इंटरफेरेंस की बात Rahul Gandhi ने की है अपने हर विदेशी दौरे में। पिछले बार जब अमेरिका गए इन्होंने क्या कहा? हिंदुस्तान में लोकतंत्र खतरे में है, इसलिए डेमोक्रेसी के डिफेंडर को हिंदुस्तान की राजनीति में इंटरफेरेंस करना चाहिए। जब सीएए के खिलाफ आंदोलन चल रहा था तो इन्हीं के चहेती ममता बनर्जी ने यूएन से रिक्वेस्ट किया, हिंदुस्तान में अल्पसंख्यकों को प्रताड़ित किया जा रहा है, उनके खिलाफ सरकार लगी हुई है, इसलिए यूएन को इसमें इंटरफेयर करना चाहिए। Rahul Gandhi यूरोप के दौरे पर जाते हैं, वहां भी हिंदुस्तान में अल्पसंख्यकों के ऊपर हो रहे अत्याचार की बात करते हैं और कहते हैं कि यहां पर मानवाधिकार नहीं चल रहा है, मानवाधिकार के खिलाफ काम हो रहा है, इसलिए पूरे दुनिया के जितने मानवाधिकार के लिए काम करने वाले एजेंसियां हैं सबको हिंदुस्तान पर ध्यान देना चाहिए। ये तानाशाही सरकार चल रही है हिंदुस्तान के अंदर। आप पूरी दुनिया के देशों को इकट्ठा करके हिंदुस्तान की राजनीति में इंटरफेयर करने की बात करते हो, और जब एक कोई और देश आपको मखौल उड़ाता है तो आप कहते हो कि रूस को भारत के domestic politics में इंटरफेयर करने का अधिकार नहीं है। क्या अमेरिका के न्यूयॉर्क टाइम्स में जब मोदी के खिलाफ खबर छपती है तो आप लोग उसका हवाला नहीं देते हो? ये अरविंद केजरीवाल से लेकर Rahul Gandhi तक, ममता बनर्जी तक, हर लोग इस बात के लिए तैयारी करते रहते हैं अल जजीरा में मोदी के खिलाफ क्या छपा, इन ये न्यूयॉर्क टाइम्स में क्या छपा, यूके टाइम्स में क्या छपा, इन्हीं जगहों से रिपोर्ट लाला के आज हिंडनबर्ग के उस मुद्दे को जीवित करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसका मतलब है कि Rahul Gandhi को इस बात का डर है कि रूस ने अभी तो शुरुआत की है, इसके बाद क्या होगा? क्योंकि रूस के पास तो वो डॉक्यूमेंट भी है जिसमें इनकी मां सोनिया गांधी के खिलाफ ये बातें कही गई है कि एक भी केजीबी के लिए काम करती थी, ये भी एजेंट हुआ करती थी। Rahul Gandhi और सोनिया गांधी का चीन के साथ संबंध ये रूस से छिपा हुआ नहीं है। केजीबी के पास कई ऐसे दस्तावेज हो सकते हैं जिसमें इनके खिलाफ वो सबूत होंगे जिसके बाद देशद्रोह का आरोप लगेगा। यानी कि इस शुरुआत से ये लोग डरे हुए हैं कि रूस ने अब हिंदुस्तान में Congress के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया है, Rahul Gandhi के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया है, इसलिए आगे कुछ भी हो सकता है। उससे पहले इस मुद्दे को दबाने के लिए रूस के ऊपर दबाव बनाओ, लेकिन अब खेल शुरू हो चुका है तो इसका अंत तो Rahul Gandhi की गिरफ्तारी से ही होगा।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो Rahul Gandhi के वीडियो को लेकर Congress पार्टी सवाल खड़े कर रही है। हालांकि वीडियो को हटा दिया गया है पर फिर भी बवाल जारी है। तो वहीं Congress पार्टी के विरोध प्रदर्शन की तैयारी भी है। Congress ने ऐलान किया है कि 22 अगस्त को पूरे देश भर में विरोध प्रदर्शन होगा। बहाना तो अडानी, हिंडनबर्ग की नई रिपोर्ट और अलग अलग मुद्दों को लेकर बनाया जा रहा है, पर विरोध प्रदर्शन के पीछे Rahul Gandhi और Congress की रणनीति कुछ और ही है। तो इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।